नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल CK BISHT पे। तो भाई एक और वीडियो हमने आपके लिए शूट कर लिया है जो कि है एक और कॉन्सेप्ट आपके लिए। बस आपने क्या करना है, Like, share, कमेंट, सब्सक्राइब और थोड़ा सपोर्ट दिखाओ भाई, ताकि हम आपके लिए इस तरह के वीडियोस और बना सकें। क्योंकि मेरा मेन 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 टारगेट यही है, मेरा मेन टारगेट इन्वेस्टिगेशन नहीं है, मेरा मेन टारगेट ये है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन, नॉलेज और जितना भी एक्सपीरियंस है वो आप लोग के साथ शेयर कर सकूँ, ताकि आप लोग अवेयर हो, समझो और इन सब चीज़ों को एंटरटेनमेंट पर्पज़ से हट के समझने की कोशिश करो और अपने अंदर का डर ख़त्म करो। मेरा मेन कॉन्सेप्ट यही है। डर सभी को लगता है, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है कि डर किसी को नहीं लगता, डर मुझे भी लगता है। अगर मुझे ऐसे आइसोलेटेड प्लेस में जाना पड़े तो सिंपल सी बात, थोड़ा बहुत डर तो सबको लगता है। तो उस इनर फियर को ख़त्म करने के लिए मैं आपके साथ नॉलेज, एक्सपीरियंस सब कुछ जितना हो सकता है वो शेयर करता हूँ। और कितनी ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन वीडियोस में भी मैंने आपके सामने बोला है कि ये तरीके होते हैं, अ, अगर कोई एनर्जी प्रेजेंट है तो ये तरीके होते हैं, या ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे आप डरते हैं, लेकिन एक्चुअल में यहाँ आपको डरना नहीं है, because someone is trying to show presence, अपनी प्रेजेंस शो करने की कोई कोशिश कर रहा है तो तो, तो आपको क्या समझना है उसको, या फिर आपने उससे डर के भागना है। Someone is trying to say that I am CK BISHT, ठीक है, और आप भाग जा रहे हो तो कैसे होगा, या तो आप जाओ मत। तो कहीं ना कहीं ये सब चीज़ों को समझने की ज़रूरत है कि वहाँ नेगेटिव है, पॉजिटिव है, क्या है, डेविल है, एंजल है, क्या है, मतलब ऐसी बहुत सारे मतलब स्टीरियोटाइप्स वर्ड हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने किस पे बिलीव करना है। तो आज हम बात करने वाले हैं poltergeist activity, उड़ता हुआ उड़ता हुआ पत्थर, टकराता हुआ दरवाज़ा, लाउड नॉइस, चिल्लाने की आवाज़, ये सब चीज़ें फॉल करती हैं poltergeist activity में। अब poltergeist activity होता क्या है? एक फेनोमेनन है जिसमें कि negative spirit can manipulate the object और सराउंडिंग्स, द सराउंडिंग या एनवायरनमेंट को मैनिपुलेट कर पाती है, जिससे कि वो कुछ भी मतलब मूवमेंट या फिजिकल डिस्टर्बेंस क्रिएट कर पाती है हमारे एनवायरनमेंट में। अब ये किस हद तक सच है, किस हद तक मतलब जो है झूठ है, क्योंकि उड़ते बंद खड़खड़ाते दरवाजे, हल्ला मचाते हुए भूत बहुत देखे हमने, और मुझे भी बहुत सारी चीज़ें फील हुई, लेकिन वो रिकॉर्ड नहीं हुई। मेरे वाले कॉन्सेप्ट में ये हुआ है कि मोस्टली एक्टिविटीज़ रिकॉर्ड नहीं होती, वो नॉइसेज रिकॉर्ड नहीं होती। बट व्हाट इज़ दैट, क्या वो सिर्फ मैनिपुलेशन है हमारे माइंड का कि आवाज़ एक्चुअल में, या वो आवाज़ एक्चुअल में आ रही थी? ये डिफ्रेंशिएट करता है poltergeist activity को रियल paranormal activity से।
अ प्लेस इज हॉन्टेड, उसको हम कहेंगे स्पेस हॉन्टिंग, ठीक है। इसमें आता है कॉन्सेप्ट स्पेस हॉन्टिंग का। स्पेस हॉन्टिंग क्या होती है कि जैसे कि एक पुलिया में, एक खंडर में, एक कमरे में, एक पुल में, एक ब्रिज में, एक रिवर में, जिन जिन प्लेसेस पे हम इन्वेस्टिगेशन करने जाते हैं उन हर जगहों पे वो इवेंट क्रिएट हुआ होता है, क्रिएट क्या हैपन हुआ होता है, ठीक है। सडनली कहीं पे कोई मर्डर हुआ था, दर्दनाक मर्डर, जिसकी वजह से किसी की आयु से पहले मृत्यु हो गई और उसको मुक्ति नहीं मिल पाई, तो उसका दर्द, इमोशन, वो सब चीज़ें वहाँ कैप्चर हो गई। कई लोगों ने देखा कि एक लड़की आई, वो आ, मतलब जो है साड़ी पहनी थी ऐसी ऐसी ऐसी, और वो पुलिया से कूद गई, सुसाइड कर लिया। जबकि वो इंसिडेंस जो था वो आज से कम से कम 20 साल पहले या 30 साल पहले हैपन हुआ था एक्चुअल में। अब लोगों को वही दिखता है, सफ़ेद साड़ी वाली एक वाली मतलब जो है एक लेडी दिखती है जो गाड़ी का पीछा करती है। देखो कई सारे यहाँ पे मिथ मिथ क्रिएट हो जाते हैं, कई सारे यहाँ पे मतलब जो है स्टोरी बनती जाती है, बनती जाती है। अगर मुझे धक्का लगा गिरते समय, अगर मेरी बाइक भी फिसल गई तो मैं बोलूँगा भूत ने किया है। तो यहाँ आपको ये सब चीज़ों को डिफ्रेंशिएट करना बहुत ज़रूरी है। पोल्टरजिस्ट एक्टिविटी क्या होती है? एक इवेंट रिकॉर्ड हुआ, लाइक जब वो इवेंट रिकॉर्ड हुआ तब क्या क्या हुआ था, एट सम फ्रीक्वेंसी वो सब चीज़ें रिकॉर्डेड हैं। अब वो इमोशन, वो फ्रीक्वेंसी, वो वो फीलिंग, वो वो दर्द, वो जितना सौरो, वो सब कुछ था, वो रिकॉर्ड हुआ। अब वो इतना पावरफुल, मतलब इतना पावरफुल तो नहीं कहूँगा, वो इतना ज़्यादा सौरो था उस चीज़ में कि वो चीज़ उस स्पिरिट के साथ में अटैच हो गई। लाइक जैसे कि मैं एक कार एक्सीडेंट, जैसे कि मैं या कोई एक इंसान ऐसे मतलब कार एक्सीडेंट में मर गया और उसकी मृत्यु इस तरह इतनी बुरी तरह से हुई कि वो मतलब मरने के बाद भी उस चीज़ को जो है हटा नहीं पाया, दिमाग मतलब हटा क्या नहीं पाया, मतलब मुक्ति नहीं मिली, तो वो वहीं रुक गया, वहीं अटैच हो गया। कहते हैं ना कि जिस इंसिडेंट, जिस जगह पे मतलब इंसिडेंट हुआ होता है, एक्सीडेंट हुआ होता है, उस जगहों पे मतलब उसी जगहों पे वो मिलते हैं। वो अपने घर में क्यों नहीं मिलते? उनका तो खुद का घर था भाई, है ना। जब उनका खुद का घर था, अपने घर में स्पिरिट ना होकर वो उन एक्सीडेंट वाली जगह पे मिल रही है। सो वाई? क्योंकि उसका दर्द, उसका सौरो, उसकी फीलिंग, उसकी अटैचमेंट सब वहीं रह गई। ये एक रीज़न होता है पोल्टरजिस्ट एक्टिविटी का, जिसकी वजह से पोल्टरजिस्ट एक्टिविटी हैपन होती है। वो मूवमेंट, वो आवाज़, वो वो सब चीज़ें जो हैं इस चीज़ के अंदर फॉल करती हैं। पॉसिबल है बट प्रूवन नहीं है। मैं अगेन आपको कह रहा हूँ, हर चीज़ पॉसिबल है बट प्रूवन नहीं है। हमारे सामने इस दुनिया में, इस वर्ल्ड में बहुत सारी चीज़ें हैं जो पॉसिबल हुई हैं लेकिन हम एक्सप्लेन नहीं कर पाए, ठीक है। मैं चाहता हूं कि अगर कोई ऐसी एक्टिविटी होती है इन्वेस्टिगेशन के दौरान तो उसको फर्दर इन्वेस्टिगेट किया जाए, ना कि उसको भूत मान के भाग जाया जाए वहां से। तो पोल्टरजिस्ट एक्टिविटी में ये आपको समझना ज़रूरी है कि कोई इवेंट या कोई चीज़ वहाँ पे जो जो ऐसा कुछ हादसा जो वहाँ पे हुआ था वो अपने आप को रिपीट करने की कोशिश कर रहा है या उसी इंसिडेंट से रिलेटेड कोई ना कोई एक्टिविटी करने की कोशिश कर रहा है।
इसको हम पोल्टरजिस्ट एक्टिविटी कहते हैं। लेकिन फिजिकली किसी स्पिरिट में इतनी पावर हो कि वो किसी को चीज़ को उठा के फेंक दे या यहाँ से वहाँ पटक दे, मेरे हिसाब से पॉसिबल नहीं है। मैं नहीं मानता इतना कि पॉसिबल हो सकता है, but yes a slight movement could be possible. Like, अगर हम ये कहते हैं कि uh, इंसान अपनी इंद्रियों को इंद्रियों को इतना जागृत कर ले कि वो अपने uh, इस शरीर से मतलब अग्नि, वायु और इन सबको मैनिपुलेट कर सकता है। वीडियोस देखे हमने, किसी ने फायर क्रिएट कर दिया अपने हाथ से, कोई चाइना का था वो उसने अपने आप को मतलब ची पावर कहते हैं कि बढ़ा ली, अपनी बढ़ा ली गया उसको, मतलब जो है फोकस कर लिया तो उसने मतलब ऐसा ऐसा कुछ कर लिया, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें हैपन होती हैं। बार बार फ़ोन आ रहा है भाई, बीच में डिस्टर्बेंस हो रहा है, तो ये सब चीज़ें हैपन होती हैं। तो इस सब चीज़ों के पीछे कुछ ना कुछ रीज़न होता है जो कि अनएक्सप्लेन रह जाता है, उसी को इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश करते हैं पैरानॉर्मल में। पोल्टरजिस्ट एक्टिविटी अपने आप में एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है और इसके बीच में लोग मिथ भी क्रिएट करते हैं और इसके बीच में लोग एक्चुअल में समझने की कोशिश भी करते हैं। वो कहते हैं कि मुझे यहाँ से वहाँ फेंक दिया, मुझे ये कर दिया, मुझे वो कर दिया। तो सॉरी, ये सब चीज़ें पॉसिबल नहीं है पैरानॉर्मल में। But yes, something could happen which could be which could remain unexplained but have to be studied, have to be researched. ये सब चीज़ों को रिसर्च और समझने की ज़रूरत है। पोल्टरजिस्ट एक्टिविटी एक फेनोमेनन ज़रूर है जिसमें कि चीज़ें मूव होती हैं, बट एक स्पिरिट इतनी कैपेबल होती है वो पॉसिबल नहीं है मेरे अकॉर्डिंग। बट यस, मैं भी प्रूवन नहीं बोल सकता क्योंकि पैरानॉर्मल खुद में प्रूवन नहीं है भाई। तो मैं शर्त लगा के कैसे कह दूं या मैं उस पर गारंटी कैसे ठोक दूं कि वो आत्मा ने किया है या भूत ने किया है। मैं जब भी किसी इन्वेस्टिगेशन में जाता हूँ, जैसे पत्थर मारने वाला भूत, ठीक है, किसी खंडर में दरवाजे हिल रहे थे, किसी खंडर में पत्थर गिर रहे थे, किसी कहीं झाड़ी हिली, कहीं कुछ हिला, तो एक पल को हम भी डरते हैं, लेकिन सेकंड मेरा रिएक्शन ये होता है कि बेस्ट पॉसिबिलिटी ये है कि वो इसकी वजह से हुआ हो या इन्वायरमेंट में ये चेंज हुआ इसकी वजह से हुआ। लास्ट पत्थर मारने वाले भूत वाला एक वीडियो बनाया था मैंने, उसमें क्या था कि लैंडस्लाइड का पूरा एरिया है, वो लैंडस्लाइड से कनेक्टेड पहाड़ी है, उसमें पत्थर गिरना लाजमी है, ठीक है। तो उसमें पॉसिबिलिटी थी कि हाँ वो पत्थर इसकी वजह से गिर रहे हैं और वो पहाड़ इस स्लोप में है, लाइक जब वो नीचे को पत्थर गिरते हैं तो इस स्लोप में होते हैं, तो यहाँ से पत्थर गिरता है तो उछल के ऐसा लगेगा किसी ने मारा है, क्योंकि वो ऐसे लुढ़क के नहीं आ रहा है, वो ऐसे उछल उछल के आ रहा है, तो उछलता हुआ पत्थर ऐसा लगता है किसी ने मारा है। तो ये भी एक कॉन्सेप्ट है, समझने की जरूरत है। पोल्टरजिस्ट एक्टिविटीज़ में कितना हाथ था, कितना हाथ नहीं था, तो ऐसे ही हर जगह होता है, आपको समझने की जरूरत है।
अपना दिमाग यूज़ करने की जरूरत है। जब आप अपने दिमाग से डर दूर करोगे तभी आप इस चीज़ को समझ पाओगे। अगर हम पहले इंप्रेशन में ही डर जाएंगे तो हम उस चीज़ को समझ ही नहीं समझ नहीं पाएंगे। तो समझने के लिए आपको क्या करना है, paranormal knowledge series को देखना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है। अगला कोई टॉपिक दो, मैं वीडियो लेकर आऊँगा, ज़रूर एक्सप्लेन करूँगा, हर चीज़ आपके लिए एक्सप्लेन लेकर आऊँगा। हर चीज़ अनप्रूवन है, स्टिल मैं आपको एक ना एक आइडिया ज़रूर दूंगा। और हर इन्वेस्टिगेशन में मैं यही कोशिश करता हूँ कि आपके लिए कुछ ना कुछ एक क्लियर रिप्लाई लेकर आ पाऊँ, या कोशिश करता हूँ कि कोई क्लियर एविडेंस कैप्चर कर पाऊँ जो पैरानॉर्मल स्टडी को सपोर्ट कर सके, पैरानॉर्मल रिसर्च को सपोर्ट कर सके। कुछ ना कुछ एक ऐसा एग्जाम्पल हो जो स्पिरिट के एग्जिस्टेंस में हेल्प कर सके। अगर हेल्प करता है तो हम उनको समझ सकें, और समझ के अगर हम कम्युनिकेशन जो कर रहे हैं वो प्रूवन अगर है। देखो, जितना मैंने आ, कई इन्वेस्टिगेशन वीडियोस में देखा है तो कई बार स्टोरीज खुल के आई हैं ऐसी जो एक्चुअल में हमें नहीं मालूम थी और हमारे आसपास इर्द गिर्द भी नहीं मालूम थी किसी को, लेकिन वो स्टोरीज सामने निकल के आई हैं। तो वो नेक्रोफोनिक के थ्रू निकल के आई। कई लोग नेक्रोफोनिक पे बिलीव नहीं करते, बट कौन जो हुआ है तो वो हुआ है ना, अनएक्सप्लेन था, अनएक्सप्लेन को किसी ने नेक्रोफोनिक के थ्रू मतलब एक्सप्लेन करने की कोशिश करी, वो एक्सप्लेन हुआ, वो स्टोरी मिली, वो आंसर्स मिले, वो रिप्लाई मिले। So everything is possible, but we have to understand what is real and what is fake. तो understand between real and fake, and please subscribe our channel and please support, ताकि हम ऐसे वीडियो ऐसे ही बनाते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।